बिसमिल्लार्माने रहीम, तो हम लोग अपना IFRS 15 का हम लोग ने स्टार्ट कर लिया था चाप्टर, ठीक है, जल्दी से मना आपको ओवर्वियू दे देशी हूँ, कल हम लोगो ने step number one के बारे में थोड़ी से discussion की थी, कल हम लोगो ने ये रेखा था, कि आपके पास step number one है, identification of contract, पहले तो मैंने आपको general rule लिखवा दिया ना, कि recognition होनी कैसे चाहिए, revenue की, सही है, फिर मैंने आपको ये बताया है, कि जी अब उसके अंदर जो general rule है, revenue recognition का, कि जी revenue recognition should reflect, it should depict the transfer of goods or services, ठीक है, और वो किस तरह से हम उसको फिर apply किस तरह से करेंगे, जो हम actually accounting के उपर आएंगे, तो उसकी application किस तरह से करनी है, तो मैंने उसमें आपको 5 steps बताये थे, और उनका acronym हमने बना ले था copper, right, C-O-P-A-R, तो सबसे पहला step आपका है, contract की identification, और ये acronym, तो इसमें वो आप से basically पूछता ही है, रेक्वाइमेंट ही है कि भी बताएं, कि as per R-15 इसकी revenue recognition होगा कैसे, अब वो तो है जी, 5-6 marks का सवाल होगा, तो इसमें आपने सिर्फ एक line में थोड़ी बता जेना है, कि revenue recognition इसना है इसना होगा, आपको पूरे 5-5 steps के बारे में तो हम अब step number 2 पर आजाएंगे, step number 2 में यह यह performance obligations है, यह यह इनकी transaction price है, यह allocated price है और इस तहां से तो हम लोगों ने ultimately अपना answer करना है, चीक है, तो step number 1 के लिए जल्दी से revise कर लेते हैंगे, step number 1 में हमें करना क्या है, सबसे पहले तो हमें यह देखना है, कि क्या इस particular arrangement में contract म मौझूद होना या ना होना, इसके रिए में आपको यह बता दिया, कि अगर तो contract मौझूद नहीं है, उसके अंदर हमें क्या indication मिलेगी, contract वो arrangement contract नहीं कहलाएगा, अगर तो उसमें यह situation है, कि कोई भी party उस contract को terminate कर सकती है, without compensating the entity, ठीक है, तो इसमें major, सबसे पहले आपने यह चीज़ चेक की, कि अगर तो, मतलब इसका underlying rule क्या है, contract वहां पे क्यों नहीं होगा, क्योंकि उसके में situation यह होगी, कि each party has an enforceable right to terminate the contract without compensating the other party, ठीक है, इसको जरा further मैंने आज explain करना था, कि contract ना होना, क्या मतलब है, यह situation में आएगा, जहां पे, Terminator, अगर मैं standard की terms इस्तमाल करूँ, तो terminator, wholly underperformed या unperformed contract, Without compensating The other party, ठीक है, The other party, The other party को specialized machines construct करके, special asset construct करके, उसको deliver करना था, मार्च में, याद है ना, तो अब क्या होता है, अब आज के दिन हम लोग construction start हमने कर दी, right, अब हुआ क्या, अभी तर हम लोगों ने, ना, अपनी goods deliver किये है, ना, हमने goods actually deliver किये थे, ना, हम लोगों सामने वाली party ने consideration pay किया था, भी हम उसके काम करना शुरू होए थे, right, हमने काम करना शुरू कर दिया था, लेकिन जो हमारा ultimate objective था, कि हमें वो machine दिलिवर करनी है, और सामने वाली party ने consideration pay करना है, दोनों काम होन इससे पहले क्या हो गया, Mr. A.A. ने आके कह दिया कि जी, I'm sorry, I'm terminating the contract, तो अगर उसको agreement के अंडर उसके पास ये right था, कि he could terminate a wholly underperformed contract without compensating the other party, तो हम कहेंगे कि आज के दिन पर हम कहेंगे कि ये contract है ही नही, you're getting my point, तो सबसे तरह है तो आपने identify करना है, आपने criteria apply करना है, कि contract है भी या नहीं है, यानि कि वो arrangement जो है, उसके मेरा हम कहेंगे कि contract मौदूद है, enforceable rights and obligations है या नहीं, ठीक है, तो मैंना आपको पंट्रा की definition करते जा दिका था है, कि उसमें enforceable rights भी होती है और obligations भी होती है, तो यहाँ पे अगर हम ये कहें, कि सामने वाली party के पास ये right है, क उनों party मैंसे किसी में भी अपना respective promise fulfill up तक नहीं किया था, wholly unperformed हो क्या मतलब है, ना हमने उसको good deliver किये, ना उसने हमें consideration पे किया, ये दोनों काम होने से पहले ही क्या हुआ, सामने वाली party में आके contract को terminate कर दिया, और अगर इसकी पास ये right था, कि वो कर सकता है, without compensating the other party, तो date date of agreement पे जिस देट पे हम वो enter into होंगे, और कहेंगे कि this is not a contract under IFRS 50, यानि कि contract की definition को fulfill ही नहीं करता, ठीक है, फिर अगर हमें ये पता लग जाए कि जी ऐसी बात कोई भी नहीं थी, वो contract contract था, ठीक है, यानि कि वो contract में enforceable rights and obligations थी, और ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं थी, कि जी अगर दोनों में से किसी ने भी काम ना किया हो, और अगर कोई party आके उसको terminate कर दे, तो कोई compensation नहीं होगा, अवजाई की बात है, हमने अपने पार्ट पे थोड़ा काम तो करना शुरू कर दिया था ना, हाँ हमने delivery नहीं किती हो पितर बुच की, हमारा जो main promise था, main obligation थी, हम अगर अगर कोई सेनारियो नहीं है, और अगर agreement के अंदर ये बात दिखी भी है, कि अगर performance कूरी करने से पहले ही, होली अगर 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 termination होता है, और compensation की liability आती है उसमें, तो इसका मताब है कि वो सही मानों में contract है, उसमें enforceable rights भी है, और impossible obligations भी है, याने कि आप सेरे करा के, मार्च से पहले, अगर वो consideration पे करने से पहले और बुझ रसीव करने से पहले, दोनों काम करने से पहले, अगर मार्च से पहले हो आगर हमें कहते हैं कि जी, we're terminating the contract, और अगर हमें agreement के अंदर ये power हसल है, कि हम उसको कहें कि नहीं, अग तो आप terminate नहीं कर सकते ह तो प्लीज आप हमें charges पे करें, fine पे करें, हमने काम शुरू कर दिया था आपके लिए, हमने अपने resources set aside कर दिया थे, so we should be getting some compensation for that loss, right? तो अगर तो हमें कोई situation हम कहेंगे, हाँ, हमारी उसी satisfy होती है, कि उसमें impossible rights तो है ही है, साथी impossible obligations भी है, ठीक है? जब आपकर एक agreement, एक arrangement जब वो contract की definition में fall कर जाता है, तो फिर आपको check करना है, कि क्या वो particular contract, वो पांच criteria meet करता है या नहीं? ठीक है? याद है? तो अगर आपके पास वो particular contract जो है, वो contract हो हो गया, अब वो contract वो पांच जो items थे, वो fulfill कर भी सकता है, और वो fulfill नहीं भी कर सकता, ठीक है? यानि कि वो contract हो है, obligation उसके अंदर है, enforceable right and obligation है, लेकिन let's say, consideration probable नहीं है, तो हम यह कहेंगे कि यह contract हो है, जो criteria set aside हुआ हुआ है, अपर इसके team में उसको fulfill नहीं करता, और अगर इसमें वो पांचों उसके जो features थे, उसमें आ जाते हैं, कौन-कौन से features थे उसमें? उसमें यह कि, कि each party's rights are identified, right, सबने note किया वचा, the contract is approved, each party's rights are identified, payment terms are identified, and the contract has commercial substance, and it is probable that consideration will be received by the entity, यह चारों, यह पांचों criteria अगर फुल्फिल होए, तो आपने क्या करना है, you have to go to step 2, है ना, फिर हम आगे proceed करेंगे, हम कहेंगे कि अब हमारा क्या situation है, अब हम लोग step 2 पे चले जाएंगे, step 2 आपके gets related to performance obligations, उसके पर अभी हम आते हैं, और अगर criteria, पांचों criteria में से कोई एक भी criteria meet नहीं करेगा, तो उसमें मैंने आपको ये भी लिख दाए था, तो फिर revenue recognition किस scenarios है, I am not repeating those scenarios, तो कि मैंने कर, scenarios लिख दिये थे, चले हम पर repeat कर दिती हूं, कि अगर criteria meet नहीं करता, तो फिर revenue कब recognize होगा, revenue recognize होगा, at the termination of contract, तो जब contract आपका terminate हो गया, और आपने कोई consideration receive हुआ, आपने consideration receive कर लिया था थोड़ा बहुद, और वो consideration थी non-refundable, ठीक है, as a termination of contract, revenue किस amount पर recognize होगा, up to the amount of consideration received, और वो consideration received क्या होगी, non-refundable होगी, तो यह हम करेंगे, वरना अगर terminate हो जाए, contract और consideration refundable हो, तो इसका क्या मतलब है, no revenue at all, वो हमें consideration वापस करनी पड़ जाएगी, यहां तक वेरे, या फिर, अगर contract terminate नहीं हो रहा, तो फिर हमें क्या करने है, जब आपकी entity जो है, वो सारी अपनी performance पूरी कर ले, मैं इसको सिब readout कर देती हूँ, कर मैंने यह बात लिखाएगी, यह contract मैं लिखा वा है, तो अगर आपके पास यह situation हो, कि अब आपका contract terminate नहीं हो रहा, और आपकी criteria वो पांचों के पांचों meet नहीं हो रहे, contract है, लेकिन criteria meet नहीं कर रहा, और आपके पास यह situation है कि contract भी terminate नहीं हो रहा, तो फिर revenue कभ recognize करेंगे, revenue will be recognized when the entity's performance is complete, यानि कि जब entity के पार्ट पर जो काम था वो उसने कर लिया, and all, और substantially all, यानि कि more than 80%, more than 90%, right, आपको उसमें वो situation को देख के करना कि क्या substantial consideration हमें मिल गई, या नहीं मिल गई, right, तो अगर तो substantial consideration मिल गई, और वो consideration non-refundable है, तो हम उस point पे revenue को recognize कर देंगे, up to the point, up to the amount of consideration received, तीक है, मैं कोशिश ही कर लियू कि मैं पूरे step का नहीं इक इसम का flow chart type का बना दो, इसका मैंने भी छोटा size बना दो, तो make it more simple for you guys, तो करता है तो हम नहीं या तो पड़ा था, आपने contract की identification कर ली, contract के पांसर criteria fulfilled होए, तो अब आप कॉंसे step पे चले जाएंगे, you move to step number two, step number two क्या था, C के बाद क्या था, O, right, और O से मैंने आपको ये बताया था, कि identification of performance obligation, ठीक है, अब हम देखेंगे कि performance obligation ये obligation क्या होती है, हर जगा हम देखेंगे हैं, obligation, obligation लिखा वै, तो identification of performance obligation में, सबसे पहले तो हम ये देख लें, कि performance obligation का मतलब क्या होता है, performance obligation, simply put, performance obligation ये obligations क्या होते हैं, promises in a contract, ठीक है, जो entity promises करती है, उनको हम कहते हैं, performance obligations, promises in a contract, to deliver goods or service, अब ये भी बहुत obvious सी बात लग रही हैं न, बहुत obvious सी बात लग रही है, लेकिन इसको भी हमने, अलग step में इसलिए convert किया हुए, इसको अलग step इसका proper बनाया रहा है, इसके लिए proper हमें काम करना है, क्यों? क्योंकि ये भी इतना simple नहीं होता, मैंने आपको ये बात बताई है, कि i4S 15 में आपको बहुत practical किसम की example सामने आएंगी, इसके situation नहीं होगी, बहुत practical चीज़ें होती हैं, practically contract बड़े complicated किसम के भी हम करते हैं with the customers, right? So you have to apply each of these stuff properly, और तासी उनमें इसोज बचार करने के जूद पर, यहां पर हमने देखिया कि performance obligation से क्या मुराद है, कि entity ने क्या promises किये थे, एक contract में, कितने promises किये थे, एक भी हो सब्सक्राइब, एक से जादा भी हो सब्सक्राइब, example मैं भी आखो कराती हूँ, तो promises in a contract to deliver goods and services, या services, ठीक है? अब यहां पर हमें करना क्या होगा? एक contract के अंदर हमें देखना है, कि क्या एक से जादा promises हैं इसमें या नहीं, ठीक है? इसका क्या मतलब है, कि आपकी जो performance obligations हैं, एक performance obligation, दूसरी performance obligation से separate हो सकती है, कैसे separate होगी? are accounted for separately, मैं शाहला भी example भी आकर सामें लिखती हूँ, क्लेर जाएगा बाद, are accounted for separately, if the promised goods or services can be sold separately, क्या मतलब हो अज़का? अब इसका क्या मतलब हुआ? इसको accounting की term में कहते हैं, that is the good or service is distinct, समझ में आ जाएगा सारा अभी, example करते हैं, ठीक है, example पर आते हैं, अब अगर for example, मैं आकर सामने मिदे टाइप करने के time नहीं मिल रहा, तो मैं आकर सामने example लिख देती हूँ, ठीक है, example जिसके तुरू हम इस तीज को हाइलाइट करेंगे वो क्या है, शाइमने मिल्टी णसा यहीं मपने mist आते हैं, प्सक्सा थान average आते हैं, इस लب-डिएंगा रहीं मपने आते हैं, समझ में आते हैं, प्सक्त्स केंगास आते हैं, समगास हैं, UniAir, कोई Airline छी, तो Airline आपको पता है न कि Booking & Reservation होती है तो अब उसको हम Excel पे थोड़ी रिकॉर्डिंग करें तो उसको प्रॉपर सिस्टम होता है, Software होता है, तो XYZ Limited जो Entity थी उसका यही काम था, वही Software House था, तो उसने क्या किया, आपको आपको 24 सोओन सिस्टम सिस्टमाइ सिरकें तो स्कत्राइए तो समस्टीर स्चिस has the कॉटकोड्याएं पर्ट अर अब ऋ करें तो साल के अंडर एक्स वाई दी लिमिटेड ने क्या क्या काम करने है क्या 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 काम करने एक तो वो आपको देगा क्या सॉफ्टवेर एंड इस लाइसेंस ठीक है? में छी तो यह ना वो सॉफ्टवेर इसने डिवल्ब करके आख को बेचा है ने कही यूनी एर को बेचा तो पहरी चीज तो वो कह रहा है कि जी उसने अंडर देर टॉंग अप्र अर्रेंजमेंट क्या और है सॉफ्टवेर और वालेशन सर्विसेज भी प्रोवाइड करेगा XYZ लिमिटिब ठीक है थिर वो यह कह रहा है कि as a part of the whole arrangement टेक्निकल सपोर्ट and maintenance उपर सपोर्ट पेज मेरा आला आगया है पेज मेरा दूस्टा होगा है जब भी तो नोट कर ले ठीक है आगे कर लूँ है तो अब उसमें पंचार्ट्र अब्लिगेशन कौन पंच है कि जी XYZ लिमिटिट में अग्री किया है करेंगे वो सफ्ट्वेर लाइसेंस भी प्रोवाइड करेगा सप्लाय करेगा इंस्टॉलेशन सफिसेज भी प्रोवाइड करेगा टेशनिकल सपोर्ट यानि के आपका अगर इस्टॉलेशन के पार थोड़ा उंत्री हो गया ड्रेंग करना दुसरे लोगों के बहित कुछ से अपरेट करना है जो जोड़ी वह सराभी आगी मेंटेमेंट्स गहरा सौफ़ेर की वह चीज और साथ ही अर्रेंजमेंट में यह भी लिखा गया है कि XYZ लिमिटेट सौफ़ेर के अपडेट भी प्रोवाइड करेगा आज और अपडेट करते रहेंगे वह उसको प्रोवाइड करते रहेगा अब आपकी रिक्वार्मेंट क्या भी फुल फ्लजिट प्रस्टिन नहीं है इसमें मैं आपसे यह कूछ रही हूँ कि आपने मुझे आइडेंटिफा अजयर बनाएक करके देना है पूफ़ॉमंस अब्लिगेशन तुन पहले हम स्टेप बन से ही शुरू करते हैं कि क्या इसमें स्टेप बन है क्योंकि हमें इससा इससे करके इस तरह से शीक्रा है कि किस तरह से आउस्ट प्रेंगे तो लिक्वार्मेंट में तो यह मांग रहा मैं यह चीज आपको लिख्वाना भूल गई, step number one के अंदर और वो यह बात है कि contract जरूरी नहीं है कि वो written हो, ठीक है, contract can be written, it can be verbal, or it can even be implied, implied से क्या मराद है कि किसी ने terms and conditions उसके अतर नहीं किया, यानि कि बातकीत उसकी actually हुई नहीं, लेकिन business की policy यह है, business का the nature है, वो यह है, कि वो लाजमन यह services भी provided, for example, अब अगर आप किसी भी example को ले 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 चलेंगे, मैं आते ही कहते हूं, कि मैंने specialized machinery है, ठीक है, अब अब supplier है, अब हम supplier के point of view से बात करें न, provider of goods or services के point of view से बात करेंगे, क्या उसके लिए these contract to establish, contract की criteria इसको fulfill करी है या नहीं करी, अब मैं supplier हूं, मुझे पता है कि मैं जो good supplier कर रही हूं, जो मैं machinery supplier कर रही हूं, वो इतनी specialized nature की है, इसकार मेरे, मैं ही installation इसकी provide करूं तो करूं कोई और नह point, मैं आपको इसकी वो बात बता रही हूं, implied से क्या मुराद है, क्या contract can even be implied, ठीक है, contract can be written, यह तो स्को पता लगए यह न, यह तो obviously बात है, कि इस आपने सारे terms and agreements को paper पे लिखा, stamper पे लिखा, सबने इसको रही किया, sign किया, it can even be verbal, worker से क्या मुराद है, उन्होंने fine wine किसमें किया, उसको लिखा नहीं, लेकिन verbally उन्होंने agree करिए कि हाँ जी, यह यह करना है, इतनी consideration होगी, right, और तीसरा इसका यह है, implied, अब implied से क्या मुराद है, वो मैं आपको बता दूँ, अब मैंने आपको यह example बता दी, कि मैं specialized machinery की supplier हू और मेरी policy भी यह है, understood सी बात है कि supplier ही आके install करेगा तो करेगा, right, तो अब इसमें क्या situation है, मैं जैसे ही अपने supplier के साथ, वो transaction करूँगी, arrangement करूँगी, agreement करूँगी for the supply of goods, यह बात implied होगी, इसी मैंने साथ में services की भी delivery करनी है, ठीक है, बात समझा रही है, तो आपके पास contract जरूरी नहीं कि return हो या verbal हो, contract के terms जो हैं, वो implied भी हो सकते हैं, depending on the policy of the business, अगर उसकी practice है, कि वो यह यह काम करेगा contract के अंडर, तो उसको हर बाल, हर दफा बताने की जूरत नहीं पड़ेगी, कि यह यह terms है, मैंने यह यह काम करना है, मैं आपको यह करूँगा, यह तो या तो वो agree करें, उस बारे में discussion करें, उसको लिखें, या verbally discussion करें, या even अगर वो इस contract के terms की बारे में discussion नहीं भी करते हैं, तो contract के terms can even be implied, the contract can even be implied, कि हाँ वे contract है यहाँ पर, यहाँ पर contract मौझूद है, क्यूंकि हमारी dealing इस तरह की हो रही है, हमारी arrangement इस तरह की हो रही ह अब यहां पर हमने यह कहा कि कॉंट्राइक यहां पर किया है step number one पर हमने identification करनी है contract यह न तो अगर मैं आपको step one से लेकर चलूं तो इसमें identification of contract क्या है sale of a new booking and reservation system and naturally इसी बात है, सामने वाली पार्टी जो कस्टमर है, वो कंसिजरेशन भी पे करेगी, हैना, तो the contract is what, the contract is sale off on UBK booking and reservation software system from SYZ Limited to Uni Air, ठीक है जी, contract की identification होगी, बहुत अब्यूस सी चीज है, हैना, again, बहुत अब्यूस सी चीज है, you just have to look out for those criteria that have not been met under FRSST, ना, वो मैंने criteria आपको पान जो बताय से कर, ठीक है, अब यहाँ पे इनोंने ऐसे को explicitly बात नहीं बोली ना, कि जी probable नहीं है कि consideration मिलेगा, या payment terms properly identified नहीं है, या approved नहीं है terms, या जो भी उसके और भी features से हैं, यहाँ पे इनोंने ऐसी बात कोई नहीं बोल तो हम कहेंगे by default हम यह कहेंगे कि जो भी arrangement है, जो भी contract है, वो IFRS 15 के पांचो criteria को fulfill करता है, तो हम क्या करेंगे, identification करने के बाद चले जाएंगे step number two पे, और step number two क्या है, identification of performance obligations, हम जी, हशाम, जवाद, महाद, जले, बात clear हो रही है, समझ में आ रहा है थोड़ा सा कि किस तना से हम लोगे ने identify करना है, क्या items है, step किस तना से apply करेंगे, लिखना किस तना से होगा, वो भी मैं आपके बताऊंगी, जी, पकी बात है, crystal clear हो रहा है, क्योंकि यह थोड़ा सा है, मुश्किल topic है, यह teachers के लिए भी मेरे लेट समझाना, क्योंकि तीज इस तरह किये कि समझाना किसी और को तोड़ा सा tough हो जाता है, difficult हो जाता है, तो अगर किसी को कोई बात clear नहीं होरी, समझ में नहीं आ रहा, वो मुझे फॉरण से pinpoint कर, they'll find a way to, कौन सा data, यह आप note करते रहो न, जीसा example अब मैंने आपको लिखवाई, अब आप इसको सुनते रहो, अपने पास नोटिंग करते रहो, अब यहाँ पर आ गए हम लों किदर, identification of performance obligation, step number two, अब यहाँ पर देखें आपके पास, मैंने आपको क्या criteria बताया है, कि performance obligation, इस तरह से आप identify करोगे, हर एक promise, एक अलग performance obligation है, अगर तो वो goods or services can be sold separately, यानि कि stand alone basis पे, अगर कोई चीज आपको पता है, कि अगर यह contract ना हो, तो हम इस चीज को फिर भी अलग से किसी और customer को राम से देख सकते हैं, तो अगर तो आपने यह वाला criteria लगाया, और वो apply हो गया, आप तो होगे कि यह एक performance obligation है, फिर दूसरे promise पे आएंगे, उसको दे आजएं, अब पहला आके पास promise क्या है, पहला promise आ रहा है, software and license provide करना, supply करना है ना, यानि कि जो भी develop करना है, जो भी करना है, develop करके software along with its license, सामने वाली party को लाके दे देना, अब आपको पता है, यह individual है, अब अगर यह contract की तोर पर देखो, contract में क्या हो रहा है, contract में यह चार अगर सिर्फ हम software and license को focus करें, तो क्या किसी contract में हम अलग सिर्फ और सिर्फ software and license को supply कर सकते हैं, अगर जवाब आया, yes, तो हम कहेंगे कि इस contract में यह performance obligation होगी, अब ज़रा यहाँ पर देखें, software and license है, अभी तो आप इसको इंसारों के साथ मिलाश ही कर रहे हो, right, deliver कर रहे हो, आप software and license भी deliver करें, installation services भी provide करें, technical support भी दोगे और software update भी करोगे, आपने कहले है, software and license को data आपने का, यह items है, इन सब्वे dependent हो नहीं है, है ना, contract में इस सिर्फ यह भी कह से थी थी, कि सिर्फ software and license की delivery हो, that's it, ना उसमें technical support हो, ना software updates हो, ना installation हो, है ना, अब installation बढ़ाते हैं, अब मसला यह है, यह बलके software and license के लिए भी होगा, अब installation services को जब हम सिर्फ focus करेंगे, तो क्या आप सिर्फ installation services प्रवाइड करोगे किसी customer को, आप हो software company, software house हो, जब तक आप software and license deliver नहीं करोगे, installation services भी कोई नहीं होगी, Are you getting my point? तो यहाँ पे अगर हम देखें, तो software and license और installation services यह एक bundle है, यह दोनो stand alone नहीं हो सकती, अब आपको पता है कि आपने software develop किया, है ना, इसको अगर मैं software and license को दुबारा जा कि अगर आपको explain करूं दुबारा से, यह bundle क्यों हम कहेंगे, हम यह क्यों कहेंगे, कि यह दोनो मिला कि एक performance obligation है, क्यों करेंगे, इंकार्ट इबारा हम software and license में भी कह सकते हैं, कि जी normally क्या होता है, जो software कर developer होता है, वही उसको install करवा के देता है, क्योंकि उसको netiquities बता होती है, तो अगर मैं यह देखू, कि जी software and license की भी मैं delivery बगएर installation के नहीं कर सकती, यानि कि part and parcel होगा ही होगा हमेशा software and license की delivery और उसकी installation services, अब बात समझने आ रही है, तो हमने ही कहा कि हमारे पास पहली performance obligation क्या हो गई, इन दोनों को मिला के, this is performance obligation number one, और वो performance obligation क्या है, delivery, अनि कि development and delivery of software and license along with its installation, are you getting my point, हशाम, जवाद, महाद, जिले, हां जी, एक ले रहे, ठीक है, अब हम आते हैं technical support पे, अब हम देखते हैं कि क्या technical support को आप as a standalone service बेख सक्यों, कि अगर इसमें software and license ना हो, installation services साथ में ना हो, तो technical support आप किसी customer को provide कर सकते हो, हम यह दो आपर सकते हो, है ना, क्या के पास कोई customer आए और वो कहें जी, मैंने यह software खरीदा आवाए, मुझे आप इसके उपर क्या सही है, एक सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल support चाहिए आपकी, और टेक्निकल support से क्या मराद है, जो मेरे थोरे software में issues आएंगे, वो उनको जरा fix करवाना, मेरी queries को resolve करना, तो हमें यह लग रहा है कि technical support, without the software license and installation service हम अलग से किसी customer को provide कर सकते हैं, यह customer के पास already कोई software मौझूद था, उसमें वो भले हमारे से ना खरीदा हो, लेकिन आप उस software पे हम technical support provide करें, यहां तक बात ले रहे हैं, तो technical support इस contract में क्या होगी, अब यहां पे तो हम इसको इकठी offer कर रहें, under the contract, यह हमारी technical support, together है, बंदल together with software license, लेकिन हम इसको क्या कहेंगे, this is a separate performance obligation, ठीक है, क्योंकि technical support services में हम basically क्या करेते हैं, अपनी expertise provide कर रहे होते हैं, अब उसमें कोई और भी software हो, भले वो हमारे वाला software ना हो, किसी और का खरीदा हो, customer ने पहले वो software किसी से खरीद लिया था, और अब अगर उसको technical support की जरुत हो, तो अलग से हमारे पास आके हमारी services यूज कर सकता है, ठीक है, इसी तरह software update का भी हाल है, अब software update जो है, वो आप अलग से भी बेख सकते हो, ठीक है, यानि कि उसमें किसी का साथ होना जरूरी नहीं है, this can be sold on a stand-alone basis as well, अब आप identify करोगे, एक तो practice करके के, इंशाला questions करके हमें थोड़ी और clarification आ जाएगी, plus आपको थोड़ा सा nature of the promises के बारे में भी थोड़ा सा obviously idea लगा के फिर आप इसको करोगे, जी, हशाम, जवाब, महाद, जिले, बात समझाई, तो इस contract में तीन promises हैं, तीन performance obligations हैं, और वो क्या ह software और license को provide करना और उसकी installation करवाना, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के बगार survive नहीं कर सकते, installation, software provide करेंगे उसी की तो installation करेंगे, software अगर provide क्या, installation provide ना की, ये भी ठीक नहीं है, है ना, तो फिर वो इस्तमाल कैसे होगा, you're getting my point, technical support on the other hand, ये बात की बात आती है, right, इसका अगर कोई customer अगर इसके पास already कोई software मौजूद था, already उसके पास फी resource available थी, और अब वो आकर सिर्फ हमसे technical support मांगता है, तो हम उसको अलगते, ये चीज़ी बेचते हैं, right, अब इस contract में तो हम इसको part and parcel बना की बेच रहें, तो इस contract में फिर आके पास होगे 3 performance obligations and this is your step number two, आपका step number two हो गया, complete, is that clear, एक और example करवा दू, performance obligation की identification की, ठीक है, example two करें, पला का दए सकता है, करवें तो हम भास की की बेचान की बेचार का लग़ी आपान की आपका बेचान की बेचान की और दूग ABC Limited is the customer, ठीक है? यह चिए। वो क्या कह रहे है कि आपका जो टेली पियरस्टी है वो कोई टेली कम्मिनिकेशन सर्वेस्ट प्रवाइडर है तो अगर आपको आइडिया दुक्षा है यह यूफोन होगेरा होते हैं यह जब अपना यह नहींने नया अपना फोन कोई लाउंच किया जाई तो वो शिवो में क्या करने होते हैं कस्टमाइज को लोक्रेव लुट्राइब करने के लिए कहते हैं कि जी आप हमारे से कॉल पाकेज यह वाला करवाएं तब इतने पैसे दे हजार रुपे पर मंद दे और आपको एक हैंटसेट उसके साथ फ्रू मिलेगा यहने कि आपको कॉल पाकेज भी आपका होगा आपको मिलेंगे हजार रुपे में मिल रहे हैं फोन करने की और साथी आपको एक मुबाइल फोन भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है ठीक है सेनारियो समस्ज में आ रहा है अब इसके अंधर पर आपको मैं बोलू कि आप पर्फॉर्मस अब्रिगेशन तो शायज पर्मिस क्या किया है टेरी पील्सी वे प्रामिस कर रहा है कि आप 1,000 रुपीज हमें एक पर मन्स पे करें आपको फ्री कॉर्ड मिनिट भी मिलेंगे और साथ ही एक मुबाल फोन हैंसेट भी मिलेगा जिसके हम आपको पैसे नहीं ले रहे अब देखें इस तरह की कोई सेनारियो होता है न जिसमें वो कहता है कि जी ये फ्री आफ कॉस्त है ये इसका हम आपके कोई पैसे नहीं ले रहे है वो असल में फ्री आफ कॉस्त नहीं होता ये सिर्व एक सेलिंग गिमिक होता है ठीक है अब वो जो आपसे हजार रुपे ले रहा है हजार रुपे लेगा तुसके यॉबिस्टी अब वो हजार रुपे किस उसमें ले रहा है वो कह रहे हैं ये सिर्व सिर्व आपका कॉल का पैकेज है तो आपके जो minutes है न तो आप उसके लिए pay करें हजार रुपे पर month तो वो हजार रुपे पर month की ही उसने pricing इस तरह की की होगी कि वो अपने mobile phone handset के पैसे भी recover कर लेगा यहां कर बास समझा रही है अब यहां पर हमें क्या करने है अब जैसी बात है contract है बिल्कुल है contract क्या है कि अब टेरी PLC विल सप्लाइर विल डिलिवर a mobile phone handset and will also provide network services to ABC Limited for a particular period of time तो एक पूरे साल के लिए इनोंने बात की ठीक है अब सवार जो दूसरा हमारा main app क्या है कि इसमें performance obligations कौन-कौन की है और कितनी है अब आपने क्या देखा आपने देखा कि दो promises हमें नजर आ रहे हैं एक promise क्या है delivery of mobile phone और दूसरा promise क्या है टेरी PLC क्या कह रहे है कि हम आपको network की services provide करेंगे है call की सहूलत होगी आपके पास आपके पास minutes आएंगे गई दो promises हैं आप आपने क्या check करना है आपने ये check करना है कि क्या ये दोनो promises हम अलग अलग भी sell कर सकते हैं किसी customer को इस contract में तो हम मिला के कर रहे हम कह रहे हैं कि ये पूरा एक contract है क्या आप 1000 रुपे पर मंद पे करें आपको इतने call इतने ministry मिलेंगे और ये एक mobile phone हैंट से आपका free होगा रहे तो ये contract की विज़र से 1000 रुपे का इस price है यानि कि वो सिर्टा में किस यॉर customer को ये total ये दोनों अरेंजमेंट इस यॉर price पे बेचूं अब इतर देखें अब आपने क्या कहना है कि mobile phone handset क्या ये stand alone basis पे हम बेच सकते हैं क्या ये किसी customer को हम सिर्फ mobile phone handset बेचते हैं या बेच सकते हैं तो उसका जवाब आएगा yes यानि कि वो आपको बताया जा question में कि business की भी policy है कि वो mobile phone handset भी अलग से बेचता है लेकिन under this contract वो mobile phone handset को बेच रहा है इसके साथ monthly call package के साथ और वो गया रहा है कि mobile phone handset को हम कोई पैसे नहीं ले रहे ठीक है तो हमने यह देखा कि yes mobile phone handset टेरी PLC की policy है वो business का practice भी है और इसका nature भी इसकराँ से कि mobile phone handset की delivery एक ऐसा promise है जो कि dependent नहीं है monthly call package पे कहने कि ऐसी बात नहीं है कि monthly call package हो गई तो mobile phone handset deliver हो सकता है बढ़ना नहीं ठीक है तो हमने यह कहा यह एक independent performance obligation है यह हमारी होगी performance obligation number one फिर हमने monthly call package को देखा अब monthly call package हो तब अगर एक पर एग्जापल कोई customer आ जाता है मेरे पास terry PLC के पास और वो यह कहता है कि फोन मेरे पास अपना मौझूद है मुझे सिब network services provide करें तो क्या terry PLC कर सकता है बिल्कुल कर सकता है again monthly call package यहनि कि network services provide करना और delivery of a mobile phone handset यह दोनों एक दूसरे पर dependent नहीं है यानि कि terry PLC network services उन लोगों को भी provide कर सकता है और करता है जिनको mobile phone handset नहीं खरीबना आपसे ठीक है तो यह क्या हो गई है यह दो separate performance obligations हो गई है दोनों का एक दूसरे से कोई तालोक है सच नहीं है दोनों एक दूसरे पर dependent नहीं है तो जब एक contract में यह दोनों आपके पास obligations आ गई है आपने का यह एक performance obligation है यह दूसरी performance obligation है इस तरह से हम क्यों separately identify करते हैं उसका एक reason है और वो reason आपको समझ आएगा step number 3 के अंदर अब step number 3 क्या था? कोपार के साथ से step number 3 क्या था? याद है? CO हमने CO कर लिया P क्या है? बलकि इसका step number 4 में आएगा इसका वज्जा जो इसकी समझ में आएगा जी P क्या था? अशान, जवाद, महाद, जिले, what was 3? Step number 3 क्या था? Identification of contract price, yes. तो अब हमें क्या करना है? अब हमें यह चीज़ देखनी है कि under the terms of the contract, price क्या है इस particular contract? यानि कि future में कितना consideration receive करेगा Terry PST या जो भी, जो service provider है. ठीक है? अब इसके लिए काम यह करते हैं, मैं आपके सामने एक proper full-fledged example लिख देती हूँ, फिर हम उसी example को use करते वे, एक second, just give me a minute प्लीज, online नहीं रहेगा, ठीक है? Just give me a minute. चलें जी, तो step number 3, मैं ज़र अभी example देख रही हूँ, ठीक है? मैं भी आपके सामने इसको लिखती हूँ. तो step number 3, पहले हम लिख लेते हैं कि step number 3 क्या थी? Determination of Contract Price, right? Contract Price, Transaction Price, same चीज, the focus is on the total price. Okay, in goods or services की price क्या है, कितनी है, ठीक है? Determination of Contract Price. अब इसके अंदर हम करेंगे क्या? ये example again, तो हम full-fledged देखेंगे अभी, तो इसारा आपके बात और clear होतेगी. Determination of Transaction Price के अंदर, हमने ये देखना है कि जो entity है, जो service provider या जो good का provider है, ठीक है? वो अपनी promise obligations, जितनी भी उसने obligations अपनी promise की वी हैं, जितनी भी promises उसने किये वे हैं, उनके बदले कितना consideration receive करेगा in the future, right? जैसे ही वो performance obligations obviously fulfill करता रहेगा, वो पैसे charge करता रहेगा, right? तो contract price में मुराद, वो amount है, जो कि दोनों parties में या तो verbally, या तो written form में, या implied form में, वैसे normally verbally, तो एक वी agreed होता ही है, कि कितना amount पे करेगा समने वाली party, ठीक है? ये again, इस को मैं, इस step को मैं defer कर रही हूँ, example जो मैं आपके सामें लिखूंगी, इसको solve करेंगे, तो इंशाला उसमें बात clear हो जाएगी, step number four पर आज आते हैं, अब step number four भी, step number three और step number two के ओपर base करता हूँ, step number four आपके क्या था? allocation of contract price, ये भी आपको example देखने के बार थोड़ा जादा clear होगा, तो हमें काम ये करते हैं, अब अपने पास example को जड़ा लिख लेते हैं, step number five ultimately क्या होगा कि आपको फिर revenue recognition का आपको बताना है, कि जी किस तहां से आप revenue recognize करेंगे, और उसके अंदर भी major criteria में आपको बता दिया, कि जैसे जैसे आप अपनी performance obligations को fulfill करते रहेंगे, जैसे जैसे आप अपने promises को पूरा करते रहेंगे, वैसे वैसे उन promises से related आप revenue भी book करते रहेंगे, चीक है, चलाएं मुझे ज़र दो मिनट दें, I'll get back with you, online ही रहीगा प्लीज चलें जी, तो एक example परें कर लते हैं कि आप सारे numerical aspects आरे और फिर आखरी step में हम थोड़ा साथ को explain करेंगे, तो let's go with the example, अब ये example जो हम मैं लिख रही हूँ आपके सामने, इसके अंदर हम पांचों के पांचो steps को apply करेंगे, चीक है, तो आपके पास example है, वो कुछ यू है, जाली से इसको लेक्टेरें आपने पार, तेलेकॉम, खीक है, यह है, यह है, आपके यठोश्MO के लिवक नापके पांचों के तो आपके अपके साथ को यहाँ आपके विर आपके। offered by legit उन travail मैं आपके को के तो आपके विरो साथ को यहाँ 3.5 bene, यह है… कर दो कर दो आन लुडरा कर दो आए लुडरा कुछ वार दोग जूरा लेकंगे लिगाफ्ट साथ। कि सुधू ज़रा आपके लुड़ा लेकंगे। RN enters into a 12-month telecom plan with a mobile operator top PLC, छीक है? The terms of the plan are, अगो terms क्या है उसके? 10,000 जादा हो गया, make it 1500 ठीक है? तो आके पास क्या है? Under the terms of the plan, वो क्या agree कर रहे है? कि जी जो RN है, वो क्या pay करेगा? Monthly fee pay करेगा, पंदरा सौर रुपे पर month के साथ से और इसके लावा एक और चीज भी है, और वो क्या है? Delivery Free of cost ठीक है? अब यह उपर आली एक्जामपल तो है, मैंने उसी देम बनाई थी, उसी सी चीज को यूज करते रहे, ताकि आपको अगले एक्जामपल के लिए थोड़े असानी हो जाए, ठीक है? जो main आपको question उसके लिए असानी हो जाए. अब यह आके पास properly structured एक question है, और वो क्या बता रहा है कि भी बारा महीने का एक प्लान था, जो कि टॉप फियर सी ने अपने customer को बेचा, और उसके इस प्लान के इसाफ से क्या सी सेनारियो हो रहा है कि customer ने monthly fee pay करनी है, पंदरा सो रुपे पर मंच की, ठीक है? और साथ ही, यह बात दिये भी हो गई कि प्लान झाल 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 ठीक है? तो यह बात क्यों बता रहा है? यह आम इसको देख लेंगे अब वो रिक्वाइड आपसे क्या मांग रहा है? वो यह मांग रहा है कि आपने क्या मताना है? कि हाव वूड तॉप पियल्सी रेकिगनाइज रेवनी ठीक है? तो आपसे वो स्टेप नंबर फाइव का सवाल मांग रहा है अब यह बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल है ठीक है? तो इसमें पहले हम स्टेप्स कारें अप्लाइ करने के देखेंगे और फिर आइस्टा इस्टा गएके हम उसमें जो भी एडिस्टन चीज़ें उनको पर डिस्टास करेंगे यह आपका सवाल है ठीक है? अब आपने का कि रेविन्यू रेकिनिशन को टेश्ट चेक करने के लिए अप्लाइ करने के लिए हम लगों ने पार्म स्टेप वाला मॉडल फॉलो करना है पहले जीसे बिटा दें सबने एग्जाम्पल नोग कर लिया ठीक है चले अब हम आए सबसे पहले स्टेप पे हमने कहा कि सबसे पहले तो हमें आइडेंटिफाइ करना है क्या आइडेंटिफिकेशन आफ अफ़ कॉंट्राक्ट ठीक है? अब यहाँ पर उन्हें हमें नहीं लिखा वा कि भई कॉंट्राक्ट रिटन था यह जो प्लान था इसमें हमने कोई रिटन अग्रीमेंट की या नहीं की और हमें यह बात पता है कि उसकी जरूरत भी नहीं है जब हमने देखा कि इस सिनारियो में कॉंट्राइट क्या है आइडेंटिफाइट तो करेंगे और सास ही वो और हैंसेट को भी डिलिवर करेगा तो नहीं नहीं समय के अंदर जब हम बात करते हैं विप क्नुट्राइट इडेंटिकेशन की तो फिर हम तो न शागी का कि इसमें हमने क्वेंट्राइट के आइडेंटिफिकेशन कर ली इसमें contract क्या है कि Aron will receive a handset free of cost वही वाली बात आपने दुबारा लिग दी Aron will receive a handset free of cost and will also enjoy monthly network services ठीक है हो गया identification तो आपके पास यह से था सेनारिय हो गया आपने का गए जी यह है main contract आपने पूरे सेनारियों में से pick कर लिया कि आपके पास यह contract है कि यह यह terms exactly वही वाली चीज़ है जो भी question में given आपने से इसको identify कर लिए चीक है फिर आपने का contract है बिलकुल है और यहाँ पे इनोंने हमें कोई बात भी बोली भी है वह पार्म्स क्राइटेरिया में से किसी भी क्राइटेरिया को nullified की को इंडिकेशन ही ली हम यहाँ पे गहेंगे यहाँ पे टर्म्स कारी अग्रीड है यहाँ पे और दो पार्टीज नो दे राइस तर राइस इसको क्या क्या मिलेगा हमें पता है जो entity है जो service provider है जो buska provider है उसको पता है कि उसको कितनी consideration मिलेगी payment टर्म्स भी आपके अडिंटेसाइड है कि इस question में कोई भी बात अची नहीं गिवन जिसमें हमें इस बात की indication मिले कि हाँ जो entity है जो revenue recognizing body है जो revenue recognizing entity है उसको आरान से consideration नहीं मिलेगी it is not the probability of not receiving any consideration is close to nil हम यह कहेंगे कि हमें consideration मिल जाएगी अब जहां पे मैं कहूंगे हम जिसका मतलब है top tier c ठीक है जो revenue recognizing तो सोच रहेगे जिसका से recognize करना है यहां सब्सक्राइब करना है यहां सब्सक्राइब करना है तो हम कहीं नहीं पर क्या चीज़ है और ऐसे कुछी भी इसमें इंडिकेशन ही जिसमें वो कह रहा है कि जी कुछ भी क्राइटेरिया पांच क्राइटेरिया में से कुछ भी क्राइटेरिया मीट नहीं कर रहा हम कहेंगे सारा मीट कर रहा हम आजाएंगे किस पे step number two पे step number two पे क्या चीज़ है identification of performance obligations ठीक है अब हमने यह देखा कि हमें दो promises नजर आ रहे हैं ना हमें दो promises नजर आ रहे हैं हमने क्या चेक करना है अब हम यह देखेंगे कि क्या यह promises एक दुसरे पर dependent है यह नहीं है हमें question में उसने ये बात बोल दी क्या बोल दी कि top PLC क्या करता है वो handsets को अलग से बेचता है है ना अब इस contract में तो वो part and parcel करके बेच रहा बेच रहा है three of cost लेकिन top PLC की policy है कि वो बई बार handset normal scenario में without monthly plan कितने पर पेच्टा होता है आठ हजार रुपे पे और उसने ये भी बता दिया कि वो monthly plans को भी handset से अलग देखता है उसकी अलग normal policy और वो कितना उसका charge बता है 500 per month तो आपने ये कहा कि ये दोनो promises stand alone basis पे sell होते हैं तो आप हमारे पास performance obligations दो आ गए एक तो आपके पास हो गया delivery of handset और दूसरा आपके पास हो गया providing network services for 12 months अभी सारा contract हो है 12 months के लिए 12 months का plans है टिकेट for 12 months ये अब आपके पास performance obligations आ गई के जो service provider है उसने क्या क्या promises किये हैं ठीक है ये होगा from the point of view of NTP only ठीक है performance obligation होगा कि जिसने जो गुज़र services provide करने उसने क्या specific अलग independent promises किये अब तीसरा step आ जाता है और तीसरा step हो आपका determining the contract price अब हम आ जाते हैं थोड़े से numerical price अगर हम contract price की determination करते हैं तो अब हम जाएंगे बापस जड़ा अब आप आज़ें contract वाले हिस्टे में के plan के हिसाफ से क्या situation है तो अब आप ज़र देखें mobile handset की contract price क्या है zero rupees है ना वो क्या दे रहा apparently free of cost दे रहा है और जो network services है उसकी price उसने कितनी रखी है उसने रखी है 1500 पर मंथ और 12 महीने का ये contract है तो total कितना आ जाएगा 1500 इंटू 12 यहां तक लेर बाग यहां लेके 18,000 रुपे तो अगर मैं आज से पुछू के इस contract के अंडर price कितनी अग्री हुई भी है तो आप यह कहेंगे जीरो रुपीज अग्री हुए वे हैं किसके handset के और 1500 रुपे पर मंथ अग्री हुए है mobile charges के service charges के जिसका total बनता है 18,000 रुपे यहां तक लेर बाग यहां पर आप हमने क्या के लिए यहां पर जितनी भी performance obligations थी हमने उनके individual payment को देखा कि भी क्या क्या agreeing वहाओ क्या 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 है यहां तक लेर है हिशाम जवाद महाद दिले अब हम आते हैं allocation of contract price पर कि अब इससे क्या हुआ है कि allocation से क्या मतलब है आप देखें अब allocation करते हुए हम दुबारा stand alone वाली position पर आजाएंगे stand alone से मुराद समझ आ रही है ना stand alone से मुराद है कि जब हम separately यह सारे काम करते हैं तो क्या करते हैं तो पहले हमने stand alone वाले feature को देखा साथ in the identification of performance obligations हमने ही कहा कि इसी talk PLC अलग से hand set भी बेशता है और अलग से सिरफ monthly plans भी बेशता है तिरफ यहां तरस हमने देखा और हमने का कि यह दोनों इसका मंदब अलग अलग performance obligations होगी चीक है आगे पर हम अब यहां भी क्या देखेंगे अब हम stand alone जो items हैं उनकी देखेंगे stand alone prices क्या थी तो अब आया देखें हम अगर मैं आपको यह कहूं कि मैं अगर एक contract के through नहीं बलके दो अलगले contract के through इस party को handset भी बेशती और monthly plans भी बेशती तो मेरे पास total price कितनी आती आप यह कहते है mobile phone की आती प्राइस इसको इस तरह से करने ज्यादा असान होगा अब आपने कहा यहां पे देखें इसको इसी तरह का format follow करें तो ज्यादा बेतर होगा calculation के लिए ठीक है अब आपने कहा कि performance obligations होगी मेरे पास दो एक तो हो गया मेरे पास क्या handset और दूसरा मेरे पास हो गया mobile service network service क्या तक ले रहा है अब हम यह देखेंगे तो इन दोनों की stand-alone prices क्या है stand-alone prices इनकी क्या होती है तो हम यह कहते है कि stand-alone prices में हम handset को देखते हैं तो उसमें है 8000 रुपे और पूरे 12 महीने के लिए mobile services का उसने क्या अपता था 500 रुपे पर मंच 500 इंटू 12 क्या अंसरा आ रहा है 6000 रही आप नहीं कहा कि address on this contract से अलग करके इन दोनों चीजों को अलग-अलग बेचते तो हमारे पास कुछ यह prices होती है total price कितनी बंती total price बंती इसकी 14,000 रुपे ठीक है अब हम देखेंगे अब हम देखेंगे कि total contract price की फिर allocation क्या होगी अब देखेंगे आपको पहले instant में क्या नज़र आ रहा है पहले बिल्कुल यह हमेशा यही होता है यह selling gimmick होता है यह selling gimmick होता है यह selling gimmick होता है अधर देखेंगे अब आपको क्या लग रहा है अगर आप customer होता है आप कहते हो कि जी handset के लिए तो मेरी gift पे कुछ पैसे निकले ही नहीं सारे पैसे जो अथारा जार रुपे है उस सारे के सारे आपने किसके पे की हैं सारे के सारे मैने पे पे किया इंकिसके लिए अपने मुबाल सर्विस के लिए अब दिखा को करना क्या है आपके पास यह पता है कि स्टैंड अगर इसको हम अलगरा खरीटे तो वो कितने पर हम इसको खरीटे रहेंगे कि कितने पर बेशते हम 14,000 रुपे अब आम आएंगे आलोकेशन आफ कांट्राक्ट राइस के अब इसमें होगा क्या आपके पास टोटल कांट्राक्ट राइस है कितनी 18,000 रुपे अब आपने क्या करना है जो अपेरेंटली रियालिटी लग रही है उसके नहीं जाना ये 18,000 रुपे हैंड सेट पे भी अलोकेशन होंगे और कैसे अलोकेशन होंगे 18,000 रुपे टोटल कांट्राक्ट राइस है इसको आपने इस रेशो पे डिवाइड कर देना है किस रेशो पे 8,000 डिवाइड बाइ 14,000 ठीक है आंसर क्या रहा है आपने कहा थारा जार टोटल कांट्राक्ट प्राइस है लेकिन इसको भी हमने अलोकेशन जरूर करना है और अमांट कितनी आ रहे है 18,000 बाइड बाइड कोटिंग करें 10285 or remaining 18,000 into 6000 divided by 14,000 7714 ठीक है तो आप देखिए पाओगा अब आप ने ये कहा कि हमने total contract price को allocate कर दिया है on the basis of stand alone prices 7715 कर जाते हैं यहां तक बात clear है तो apparently क्या था हमें लग रहा था कि handset के against zero revenue कमाएगी company लेकिन company की books में क्या होगा handset के against कमाएगी कितनी हाई होगी 10285 ठीक है अच्छा अब ये जरूरी नहीं है रहे को हो सकता है stand alone prices जादा हो हो सकता है stand alone prices totality में हो for example 20,000 आपने बस तरीका क्या apply करना है आपने stand alone prices के ratio पे contract price की allocation कर देंगे ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है यहादा प्राइस से ज्यादा भी हो सकता है कम भी हो सकता है ज्यादा पर वैसे ज्यादा ही होता है ठीक है अब companies इतना भी बेवोगूफ नहीं बनाती वह आपको package में जैसी बात है package में जब कोई चीज बेखती है तो इसमें customer का थोड़ा बहुत तो फाइडा जरूर होता है ठीक है हाँ लेकिन इसमें यह बात होती ही कि handset के again फिर भी zero revenue recognize नहीं करेगा तो package में जब कोई चीज आप खरीते होना तो इतनी मतलब इतना ज्यादा भी trust issues नहीं होने चाहिए आपको कुछ ना कुछ तो फाइडा जरूर होता है अभी इतफास इस example के अंदर stand-alone prices कम थी और आपके पास जो after contract जो प्राइसी हो जादा थी मैं आपको बता दिया इसना तो normally नहीं होता मैंने सिर्फ calculation करने के लिए आपको यह बता दिया है कि आपने इसको in proportion to the stand-alone prices आपने इसको allocate करना है यहां तो clear है बात यह को आपने कर ली calculation और आखली step अब आपके पास आगया कि अब आपने यह बताना है कि revenue recognize किस तरहां से करेंगे revenue recognize अब किस तरहां से होगा अगर आपको याद हो तो मैंने कर आपको step number 5 के आगे एक और लाइंगी लिखाई थी revenue recognition होगी कैसे कैसे क्या मतलब हुआ इसका मतलब यह हुआ पहली performance obligation कब fulfill होगी handset जब deliver होगा उस time पे हम क्या double and key अपने पास record करेंगे अब यहां पर आप एक चीज note कर लें contract asset के नाम से receivable हलांके यह receivable नहीं है handset तो एक ऐसी चीज थी जिसके against हमने customer से कोई पैसे charge ही नहीं करने है हमने उसको लागे बस पकरा देना है handset उससे उस time के पैसे लेंगे थोड़ी लेकिन आपने यहां पर क्या book कर लेना है एक contract asset नाम का receivable कितने का वो होगा 10285 यहां तक है बस 10285 से contract asset नाम का एक टी अकांट आप debit कर देंगे और क्या credit कर देंगे revenue credit कर देंगे कि हमने जो एक performance obligation अपनी fulfill कर ली उससे related allocated contract price हमने अब recognize कर लिया books के अंदर फिर at the end of every month अब हम भात करें दूसरी performance obligation की कौनसी performance obligation की network services की है ना अब हम उसको देख रहे हैं पहली ओ performance obligation तो recognize हो गया पूरा का पूरा AP time पे अब हम क्या करेंगे अब जो दूसरी performance obligation है वो तो over a clear of 12 months आपने provide करनी है ना आपने network services provide करनी है अगले बारा महीनों के लिए राइट तो अब उसके अंदर हम क्या double entry pass करेंगे उसके अंदर हमने यह चीज़ देखनी है कि जैसे जैसे महीने गुजरेंगे जैसे जैसे हम लोग network services provide करेंगे तो बैसे वैसे हम revenue recognize करेंगे सेनारियो में हमने एकथी allocated price को allocated जो उसकी contract price थी towards that particular performance obligation हमने एकथी उसको recognize नहीं करना ठीक है यहां तक बात ले रहे है उज़रा एगर आजए total contract price for this network service कितना allocated था उपर आज़ते है total contract price था 7715 अब आपने क्या करना है यह काम आपने over a period of 12 months करना है कैसे करेंगे इदर आज़ें एक महीना गुज़रा पहला महीना गुज़रा आपने revenue को तो कर देना है credit और कितनी amount से credit करेंगे 7715 divided by 12 क्योंकि एक महीना गुज़रा अभी आपने इस particular performance obligation का सिरफ एक महीने का आपने fulfill किया आपना promise अगले ग्यारा महीने अभी भी रहते हैं तो जैसे जैसे आपने महीने गुज़रते जाएंगे आपका revenue credit होता रहेंगा करेंगे जाए जल्दी से दिवाइट 7715 divided by 12 क्या आंसर आता है हाँ जी 7715 divided by 12 आंसर आता है 643 गाई अब आपने credit को कर दिया 643 को यह बात समझ में भी आती है अब हम देखते हैं कि हम debit क्या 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 करेंगे अब आपको यह बात पता है कि आपको मन्थली क्या चीज़ मिल रही है मन्थली आपको मिल रही है 1500 रुपे की payment तो हम क्या करेंगे अब ही मिली नहीं है for example अभी हमने से वक्रू किया इसको हमने यह का कि महीना खतम हो गया महीने के end पे पहले इंस्टांस पे अभी कर तक समरने payment नहीं की आपने क्या किया network service के अगेंस revenue को बुक कर दिया 643 रिसीवेबल आपने debit कर दिया पंद्रा सो से पंद्रा सो से क्यों क्यों क्योंकि contract में लिखा वा था कि आरउन जो है वहर महीने के आपर में पंद्रा सो रुपे की payment करेगा अभी हम यह कहरें कि balance कांस के बिसक्त आरउन payment लेके आया नहीं ठीक है तो हमने credit कर दिया 643 से receivable debit कर दिया 1500 से what about the remaining figure remaining figure होगी आपके contract asset की जो आपने handset के time पे create किया था आपने एक asset create किया था अब वह हो जाएगा credit किस समय से credit हो गया देखें आपने इस handset के against क्या यह पैसे actually receive करने नहीं ना यह वाले पैसे हम लग ने handset की delivery पे तो receive करने ही नहीं थे लेकिन धकी छुपे तरीके से यह पैसे हमें 1500 के through receive हो जाएंगे over the next 12 months तो क्या हगा 10285 आप क्या करोगे 10285 को भी over a period of 12 months इस तरह से credit करकर खतम कर दोगे ठीक है बात समझारी है जरा calculate करें नहीं नहीं 10285 को डवाइड करें 2 से और डवाइज करें 12 से 10285 divided by 12 आंसर आता है 857 आपकी double entry balance हो गई 857 प्लास 643 हो गया 500 पूरा double entry आपकी पूरी हो गई तो देखें अब यहां पे आपने को यह कैसी performance obligation के लिए भी अपने agree किया वता contract किया वता जिसके अगेंस आपको explicitly कोई पैसे मिलने नहीं थे लेकिन वो धके छुपे लगजों में over the period of next 12 months आपको पंदरा स्कावाली payment के against मिल जाएंगे अब जैसे ही आड़ान जो है वो हमें पैसे pay करेगा हम cash या bank debit करेंगे पंदरा सौसे और क्या credit कर देंगे receivable हम जी अब बताएं बात समझा आ रही है ठीक है हशाम जवार महा जिले बात क्लेर है ठीक है तो इस तरह से यह simple सी example थी जिसको हमने 5 step model को apply किया calculation की और से हमने यह बता दिया कि अधर date of delivery of revenue recognize किस तरह से होगा delivery of handset की time पर हम कहेंगे कि हम 10285 की revenue record कर लेंगे और जैसे जैसे महीनें गुजरते जाएंगे 12 महीनें गुजरते जाएंगे हम क्या करते रहेंगे जो से related network वाला revenue है network वाला portion है हम उसके against को ठीकी recording करते रहेंगे तो explicitly क्या लग रहा था explicitly यह लग रहा था कि 15,000 के against जो 15,000 की total payment की आपने 18,000 की total payment है वो पूरा वा पूरा revenue की इसके against है network और इसके लिए गैंक के against है handset के against को revenue earning नहीं कर रहा business लेकिन अब आपको पता लग गया कि वो revenue के against छीफ़ाग अपना earn कर रहे कमाम ठीक है यहां तक बात clear है सही है इसको यहीं कर रखते हैं आप लोग इसको revise करें कल Sunday को आपकी क्लास नहीं होगी Monday को आप इसको यहीं से we'll take up और हो सकता है हमें दो से तीन दिन और लग जाए examples बगरार को discuss करने के रहे चीक है आप लोग इंदा mean time यह काम पर सिखते हैं कि study text में जो chapter given है वो थोड़ा मुश्किल होगा सही है वो समझ में आयता तो नहीं लिकिंग जिस go through that जिल्ले I'm not sure about it memory का थोड़ा issue आ रहे है तो वो कहा रहे है कि एक दू दिन आप wait कर लें ठीक है चलें जी इंशाला फिर मंडे को मिलते हैं have a nice Sunday अल्हाफिस